हेलो सो टेक्नरूरूस में आप लोग का स्वागत थे और फाइनली यहाँ पे Realme ने इंडिया के अंदर अपने Realme 3 को जो वो लॉंच कर दिया है बहुत टाइम से हम वेट कर रहे थे कि कभी आएगा कभी आएगा तो आज वो दिन आ गया है और फाइनली यहाँ पे Realme 3 हमारे पास यहाँ पे आ चुका है Realme 2 का सक्सेसर बनके आया है उसके अलबा बहुत सारे नए इंप्रूफ फीचर्स भी आपको मिलते हैं जो आपको मैं यहाँ इस वीडियो में बताने वाला हूँ वैसे फिलाल के लिए आपको यहाँ यहाँ पर यह दो वेरिंट्स में मिलता है 3 आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट में इसके प्राइस को अपडेट कर दूँगा तो वहाँ पर जाएगी तो आपको पता चल जाएगा उसके अलावा यहाँ पे Realme 3 में आपको क्या कुछ खास मिलता है यह वीडियो आप देखते ही मैं आपको इस वीडियो में इस वाले फोन की सारी जानकरी यहाँ पे देने वाला हूँ तो दोस्तों बॉक्स देखेंगे आपको कुछ इस तरगे का मिलता है सामने की तरफ लिखा है 3 नीचे है Realme और लेफ्ट और राइट में Realme 3 लिखा है लेगिन अगर आप एक चीज़ नोटिस करेंगे तो बॉक्स यहाँ पे Realme U1 से काफी मिलता जूलता है क्योंकि Realme 2, Realme 1 की बॉक्स तो एक दिम से अलगत है उन्होंने Realme 3 की बॉक्स को भी पूरा चेंज कर दिया है एनिवेज यहाँ पे पीछी की तरफ आप लोग उसके कुछ स्पेसिकेशन डीडिल जो वो मैंशन किये गे उसके बहले आपको बता 6.2 इंच की एक HD Plus की डिस्पेश मिलती है आपको एक Waterdrop notch वाली डिस्पेश मिलती है साथ में आपको यहाँ पे इसके अंदर 19.9 का aspect ratio मिलता है प्लस Gorilla Glass की protection भी मिलती है अब वो unspecified है हमें नहीं पता कौनसी protection और प्रोवाइड करी है लेकिन डिस्पेश दोस्तों बहुत ही बढ़िया है considering the price जो आप पे कर रहे है आपको कोई problem यहाँ पे डिस्पेश में नहीं होगी बहुत ही अच्छी quality का आपको यहाँ पे डिस्पेश जो वो देखने को मिल जाता है यहाँ पर आपको इसके अंदर Helio P70 वाला processor मिलता है अब यह जो processor है यह बहुत ही बढ़िया ह Snapdragon 660 को भी इसने बहुत जगाओं पे पीची छोड़ा था मैंने comparison भी किया हूँ उसके अलावा यहाँ पर यह 12NM वाला processor है 2.1 GHz के उपर है प्लस आपको जब game खेलते है आप इसके अंदर तो power consumption इसका अत्रवासा less होगा अगर आप उसको normal Snapdragon 660 से compare करते है प्लस यहाँ पे gameplay भी बहुत ही smooth है PUBG आप इसमें HD High Graphics में खेल सकते हैं तो imagine करिए इस वाले phone में एक budget type का phone है उसमें आप PUBG High Graphics में खेल रहे हैं तो मेरे सब से बहुत ही बड़ी बात है यहाँ पे camera की बात करें तो आप लेको 13 plus 2 Megapixel का dual rear facing camera मिलता है और यहाँ पे यह जो camera है फिलाल के लिए अच्छा improvement यहाँ पर आपको मिल जाता है F1.8 का आपको aperture मिलता है प्लस आपको यहाँ पर night skip का भी यहाँ पर जो feature मिल जाता है आपके जो night के जो pictures होगे अब यहाँ पर आप लोगो थोड़ी सी better देखने को मिलेगी अगर आप उसको realme 2 वाले pictures से compare करते प्लस आपको boost भी मिलता है मतलब आपके picture में तोड़ा सा और जान डाल देगा अगर आप उसको click करते उस वाले option को enable करके साथ में आपको full HD वीडियो भी recording करने मिल जाता है उसके अलावा बहुत सारे features मिलते जो आप खुद से test करेगा तो आपको पता चल जाएगा anyways यहाँ पे selfie में उन्होंने improvement करी है इस बार आपको 13 Megapixel की selfie मिलती है F2.0 का aperture है Realme 2 में आपको 8 Megapixel की मिलती है ते लिकिन यहाँ पे 13 Megapixel की मिलती है AI beautification प्लस आपको HDR, bouquet यह वो सब कुछ यहाँ पे आप लोगो देखने को मिल जाता है मैं in-depth यहाँ पे camera review इसका करने वाल इस नहीं कि आपको वही same यहाँ पे battery जो प्रोवाइट करिए तो यह थी दोस्तों इसके कुछ specs और फड़ावर से यहाँ पे बॉक्स को open कर लेता हूँ और सबसे पर अगर आप देखते है तो आपको यहाँ पे कुछ documentation प्रोवाइट किये गए और प्लस एक back case भी मिलता है और यह देखेंगे यह कुछ warranty card user manual बगरा मिलता है और यह back case आपको provide के गए आप क्यूंकि आपका जो phone है वो वैसे काफी back जो वो काफी glossy है तो इसको लगा कि आपको उसको protect करना पड़ेगा क्यूंकि वो काफी premium लगता है इसलिए उसके अलावा यहाँ पे आप देखेंग तो dot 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 जैसे कुछ star जैसा कुछ effect आपको यहाँ पे देखने को मिलता है जो बहुत है अच्छा लगता है और realme के यहाँ पर देखेंगे ब्रैंडिंग भी आपको यहाँ पे देखने को मिलता है अभी एक polycarbonate back एक glossy finishing में आपको मिलता है तो उच्छी बात एक premium design आपको य मिलता है यह box content फड़ावर से हमाते हमारे phone की तरफ तो यहाँ पर दोस्तों हमने हमारे phone को boot कर दिया और display देखेंगे वैसे बहुत ही बढ़िया है और wave angles देख लेंगे भाई तो आपको कोई problem होने नहीं वाली है display की quality में no compromise है उसके लावा यहाँ पे आपको इसके अंदर color OS 6 मिलता है जी हाँ thankfully आपको latest color OS 6 मिलता है Android 9 Pie के साथ में जो मुझे काफी खुशी हो रही है और यह OS इतना ज्यादा features देता है कि मुझे dedicated वीडियो बनाने पड़ीगी कि इसमें क्या कुछ मिलता है वो सारा features आपको में एक वीडियो बना के बता दूगा लेकिन यहाँ फिर देखेंगे तो आपको भी यहाँ पर बटन नहीं मिलता आपको सिर्फ नीचे की तरसे स्वाइप करना उपर की तरफ यह देखेंगे कड़क से हो जाता है और बहुत ही फास्ट यह जो फोन हो गया है आप color OS 6 के साथ में इतना ज्यादा फास्ट चलता आप देखेंगे तर में यूज़ करता हो और YouTube धर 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 खुल जाता है और यह देखेंगे सेटिंग भी पट करके खुल जाता है मतलब मदा आगया है मतलब स्मूथ काफी जादा फास्ट हो गया है लेकिन अगर आप चाहे तो नैविगेशन बटन को भी अपने हिसाप से कस्टमाइज कर सक है और उसके अलावा इतने सारे options मिलते हैं कि भाई आप खुद थक जाएगे आपको क्या करना है प्लस बहुत सारे नए features उन्होंने इस बार इसमें add कर दिया और एक चीज़ मुझे इसकी बहुत अच्छी लगी color OS की कि यह काफी smooth है बहुत ही fast है काफी responsive है अगर मैं इसको color OS 5 से compare करता हूँ तो better है कि अगर इस पर और मैनत करेंगे तो भाई यह तो बहुत ही कमाल का हो जाएगा उसके अलावा यहापे आपको एक और चीज़ बहुत है इसका नोटिफिकेशन पैनल है यह देखेंगे अरे वा क्या बढ़िया लग रहा है और तो नीची की दरफ और में खीश देता हूँ हाला कि फील तो आइफोन जीसा आ रहा है लेकिन फिर भी यार आपको बहुत ही बड़े बड़े अब यहाँ पर आइकन्स मिल रहे है और इस तरह की कि आपको कुछ मिलता है ब्रैटनेस वह देखेंगे यह पार्ट कितना जोड़ा सा हो गया है और उसके अलावा यहाँ पर अगर वॉल्म बटन में दबाता हूँ वॉल्म आकम जाता करने के लिए तो यह भी देखेंगे आप अपने फिंगर से स्वाइप कर सकते हैं और यह भी काफी बड़ा आपको यहाँ पर देखने को मिलता है तो यह है कलर ओवे 6 में आपको पहले सह नवी अपर देखने को मिल जाता है यहांपे दूस्तों अगर मैं फिंगर्बेंट स्केनर और फेस अनलोग की बात करूँ तो यह देखेंगे फिल से लिकाता हूँ यह देखिए एनिमेशन तोलब से चेंज किया है और देखेंगे फेस औनलोग का यहाँ पर तो एनिमेशन में भी वैसे उन्होंने काफी सारी चीज़े उन्होंने जो एड करिए यहाँ में कुछ और additional features की बात करूँ दोस्तों तो आपको इसके ने dedicated microSD card का slot मिलता है तो 2 SIM card प्लस आप एक microSD card लगा सकते है, dual 4G volt का support मिलता है, plus audio से regarding में बात करता हूँ, तो आपको यहाँ पर direct वाला उनका जो normally realme के phones में मिल रहा है, realme U1 में मिल रहा था, तो वो भी आपको यहाँ पर इसमें मिल जाता है तो आप अपने audio quality को और भी enhance कर सकते हैं यहाँ पर finally दोस्तों बात करते हैं, इस phone के camera की, क्योंकि बाकी तो P70 है आपको display, battery वगरा, तो सब कुछ आपको वैसे मिलता है, लेकिन camera की बात करता हूँ तो आप लोगों वैसे के camera वैसे काफी impressive जो वो देखने को मिलता है, यहाँ पर मैंने कुछ samples आपको screen पर दिखा रहा है, detailing वैसे आपको काफी अच्छी मिलती है natural feel आता है, और वैसे specially जो है वो night में काफी अच्छे pictures ले रहा है मतलब मुझे impress कर रहा है, अगर मैं इसको normally Realme 2 से compare करता हूँ, तो इसका camera मुझे थोड़ा सा better लग रहा है, और selfie वे वैसे दोस्तों, उसकी काफी बड़ी है, 13 Megapixel के selfie बुके mode मिलता है, उसके अलावा आपको selfie भी अच्छी कासी मिल जाती है, मैं excellent तो नहीं कहूँगा, लेकिन आपको अच्छी कासी selfie यहाँ पर जो देखने को मिल जाती है तो यहाँ पर दोस्तों, यह आपको phone कुछ इस तरह की का मिलता है, अगर आप उसको normally Realme 2 से compare करते हैं, या इसकी competitor से compare कर लेते हैं, जो की Zenphone Max M2 है, या बहुत सारे phones आपको 10,000 रुपी के range में मिलते हैं, तो यह वाला phone बहुत ही बड़ी है, आपको देखने को मिलता है, मैं वैसे सोच रहा हूँ, Redmi Note 7 के साथ में उसको compare करने और क्या कुछ आपको देखना है वीडियो, वो भी मुझे आप कमेंट करके बताना, मैं आप लोग के लिए वो वीडियो यहाँ पर ले क्या हूँगा, तो यहाँ पर दोस्तों, इतना ही था इस वीडियो के अंदर, अगर आप को यह वीडियो पसना आया, तो जरू से आप लिए वीडियो को लाइक करिए, मैं फीचर में गीवर वीकी भी प्लानिंग कर रहा हूँ इस फोन से रिगारिंग, तो जरू से मुझे आप कमेंट करके वो भी बता सकते हैं, मिलते हैं आप सग लव डूमिक, ने विडियो को साथ, तिल ने व एप स्मालिंग